दोस्तों, आज इस video में मैं आप सभी को बताऊंगा कि कैसे आप बिना कुछ इन्वेस्ट किए अपने खुद का imitation jewellery का बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं लक्षित सेठिया और आप देख रहे हैं social seller academy. और इस video को देखने के बाद आप अपने खुद का एक प्रॉफिटेबल imitation jewellery का बिजनेस स्टार्ट कर पाएंगे। अब दोस्तों, imitation jewellery एक बहुत ही ज्यादा प्रॉफिटेबल प्रोडक्ट है। इस video में मैं आपको ये पूरा business idea तीन पार्ट में बताऊंगा। सबसे पहले तो मैं बताऊंगा कि किस तरीके से आप imitation jewellery का बिजनेस स्टार्ट करते हो, कौन-कौन से प्रोसेसेस होते हैं। फिर मैं आप सभी को बताऊंगा कि कौन सा ऐसा wholesaler है जिनसे आप लोएस्ट होलसेल प्राइस में imitation jewellery लेके आगे ऑनलाइन सेल कर सकते हो। मैं आपको wholesaler की डिटेल्स इन्फॉर्मेशन भी दूंगा पूरी। और फिर मैं आप सभी को सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट बताऊंगा कि कैसे इस बिजनेस को ग्रो करना है, कौन-कौन सी मार्केटिंग स्ट्रेटेजीज है जो आप करते हो। लेकिन सबसे पहला सवाल आता है कि यार ये imitation jewellery क्यों? दोस्तों, imitation jewellery e commerce business के लिए एक परफेक्ट प्रोडक्ट है। सबसे पहली चीज़ कि इसका साइज छोटा होता है, इसकी डिलीवरी ईजी होती है, इस प्रोडक्ट की बहुत ज़्यादा डिमांड है मार्केट में, इस प्रोडक्ट पे बहुत ज़्यादा मार्जिन, हाई मार्जिन आप इजीली अर्न कर सकते हैं। मतलब आपको बहुत कम प्राइस में मार्केट में मिल जाएगा और आप इजीली 500 से 1000 रुपए की मार्जिन एक एक प्रोडक्ट पे अर्न कर सकते हो। इसके अलावा जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो है imitation jewellery के अच्छे बड़े होलसेलर्स बहुत सारे हैं मार्केट में और आप इजीली इसको सोर्स कर सकते हो। तो कुल मिला के ये एक ऐसा ई कॉमर्स के लिए प्रोडक्ट है जिसको आप कम पैसे में इजीली स्टार्ट कर सकते हो और बड़े लेवल पे इसके बिजनेस को ग्रो कर सकते हो। अब हम स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस के थ्रू समझते हैं कि किस तरीके से इस बिजनेस को स्टार्ट किया जाता है। जो सबसे पहला प्रोसेस होता है वो होता है एक राइट सप्लायर खोजना, एक राइट wholesaler खोजना, जो आपको लोएस्ट होलसेल प्राइस में अच्छी ट्रेंडिंग हाई क्वालिटी की जो jewellery है वो प्रोवाइड करे। अब अच्छे wholesaler खोजने के बहुत सारे तरीके हैं, इंडिया मार्ट भी है, इंस्टाग्राम पे भी आप सर्च कर सकते हैं, यूट्यूब में भी बहुत सारी वीडियोज है होलसेलर्स की, और social seller academy में भी हम अपने से जुड़े हुए ट्रस्टेड होलसेलर्स को फीचर करते रहते हैं। इस video में भी मैं आपको एक बहुत अच्छा wholesaler बताऊंगा जिनके साथ आप ये बिजनेस शुरू कर सकते हैं। तो एक बार एक अच्छा सप्लायर खोजने के बाद सबसे पहले आपको क्या करना है, सैंपल प्रोडक्ट ऑर्डर करना है ताकि आप खुद की फोटोग्राफी कर सको। ई कॉमर्स बिजनेस में फोटोग्राफी बहुत इंपॉर्टेंट होती है। जितनी अच्छी आपकी फोटोज होती है उतनी ज्यादा आपकी सेल्स होती है। तो फोटोग्राफी कई होलसेलर्स खुद भी करके देते हैं, लेकिन मैं आप सभी को रिकमेंड करूंगा कि फोटोग्राफी आप अपनी खुद से ही करो। जितना अच्छा आप खुद से इनपुट डालेंगे फोटोग्राफी पे उतना अच्छा आपको सेल्स में रिजल्ट मिलेगा। तो wholesaler से आप प्रोडक्ट मंगवा लीजिए, जो जो प्रोडक्ट आपको समझ आते हैं, और मंगवाने के बाद आप खुद से ही अपने एंगल से उसकी फोटोग्राफी करो। दो तीन प्रकार की फोटोग्राफी होती है। एक होती है व्हाइट बैकग्राउंड की फोटोग्राफी। अगर आप अमेजन, फ्लिपकार्ट, मीशो पे सेल करना चाहते हैं तो आपको व्हाइट बैकग्राउंड फोटोग्राफी करवाना पड़ेगा। नहीं तो अगर आप सोशल मीडिया के थ्रू सेल करना चाहते हैं, पहले इंस्टाग्राम, फेसबुक के थ्रू सेल करना चाहते हैं, तो आपको लाइव बैकग्राउंड वाली फोटोग्राफी कराना पड़ेगा। अगर आपको देखना है कि कैसे होती है लाइव बैकग्राउंड वाली फोटोग्राफी, तो जस्ट एक बार चाइनीज फोटोग्राफी सर्च कर लीजिए jewellery की कि किस तरीके की होती है। आपको बहुत अच्छे अच्छे एग्जाम्पल मिल जाएंगे कि कैसे आपकी लाइव बैकग्राउंड फोटोग्राफी होती है। जब भी आप कोई फोटोग्राफी करने के बाद थोड़ी सी एडिटिंग करते हो ना, तो अपनी फोटो में एक कोट जरूर लिखो जो लोगों को कॉल टू एक्शन दे, लोगों को ये बताए कि ये प्रोडक्ट खरीदने के लिए। क्योंकि सोशल मीडिया में जब भी आपके कस्टमर स्क्रॉल करके प्रोडक्ट देखते जाएंगे तो उनको समझ नहीं आएगा कि ये प्रोडक्ट वो खरीद भी सकते हैं कि नहीं। तो वहाँ पे अपना कॉल टू एक्शन ज़रूर लिखना। अब कॉल टू एक्शन में आप बहुत सारी चीज़ लिख सकते हो। आप उनको बता सकते हो कि Imagine this jewellery with your dress, to buy this product WhatsApp in this number. तो इस तरीके का दो लाइन का आप एक कॉल टू एक्शन रख सकते हो, जिससे जो भी आपके प्रोडक्ट को देखे वो आपके पास व्हाट्सएप तक के आए और उसको पता चल जाए कि हाँ भाई ये प्रोडक्ट जो है वो सेल करने के लिए है। अब एक बार फोटोग्राफी करने के बाद एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, कैनवा डॉट कॉम में आप इजीली अपने खुद का पीडीएफ का कैटलॉग बना सकते हो। ठीक है, कैसे बनाते हैं उसके लिए मैंने एक सेपरेट अलग से बहुत बढ़िया एक वीडियो बना के रखी है, how to create PDF catalogue. इस वीडियो को जाके देखना, इसमें मैं पूरा बताया हूँ कि कैसे आप अपने अलग-अलग प्रोडक्ट के अलग-अलग कैटेगरी के हिसाब से एक प्रॉपर कैनवा पे पीडीएफ बना सकते हैं। खुद से ही बना सकते हो। अगर आपको कोई टेक्निकल सपोर्ट चाहिए तो आप हमको भी कॉन्टैक्ट कर सकते हो। तो भैया अच्छी सी फोटोग्राफी करने के बाद इसके बाद का प्रोसेस है कि आप अपने खुद के सोशल मीडिया अकाउंट्स बनाओ। आपको दो से तीन जगह अपने अकाउंट बनाना है। सबसे पहला अकाउंट आपको इंस्टाग्राम पे बनाना है, क्योंकि ऑफकोर्स इंस्टाग्राम में सबसे ज़्यादा ट्रैफिक है। सेकेंड, आपको अपना अकाउंट बनाना है पिंटरेस्ट पे। पिंटरेस्ट पे अकाउंट इसलिए बनाना है क्योंकि बहुत सारे लोग jewellery के डिज़ाइन पिंटरेस्ट पे खोजते हैं और वहाँ से हो सकता है कि लोग आपसे कनेक्ट हो जाए। इंडिया में बहुत सारी ऐसी ऑडियंस है, स्पेशली वुमेन्स की क्राउड है जो पिंटरेस्ट पे है और वहाँ से वो डायरेक्ट आपके पास आ सकते हैं। तीसरा, यूट्यूब शॉर्ट्स। यूट्यूब शॉर्ट्स भी अभी तेज़ी से बूम हो रहा है और आगे इन फ्यूचर भी काफ़ी ग्रो होगा। तो जब भी आप शॉर्ट वीडियो कंटेंट बनाओगे तो उसको आप यूट्यूब शॉर्ट्स और इंस्टाग्राम रील्स दोनों पे डाल सकते हो। तो इसीलिए ये जो तीन प्लेटफॉर्म है ये एकदम आइडियल है सोशल सेलिंग के लिए। बहुत सारे लोग बोलते हैं कि फेसबुक मार्केट प्लेस है, फेसबुक ग्रुप्स है, फेसबुक पेजेस है। मैं ये मान के चलता हूँ कि फेसबुक आज की डेट पे थोड़ा सा डाउन हो गया है, इतनी ज़्यादा सेलिंग नहीं होती। अगर आप देखें तो ये जो तीन प्लेटफॉर्म है ये अप्रोप्रिएट है। अब जितना ज़्यादा आप प्लेटफॉर्म बनाओगे आप उतना मैनेज भी नहीं कर पाओगे। तो अपना एम एकदम क्लियर रखो। प्राइमरी प्लेटफॉर्म आपका होगा इंस्टाग्राम, सेकेंडरी प्लेटफॉर्म आपका होगा पिंटरेस्ट और यूट्यूब शॉर्ट्स। अब एक और चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, जब भी आप सोशल मीडिया पेजेस बनाते हो तो आपको सोशल कॉमर्स वेबसाइट भी बनाना बहुत ज़रूरी है। इनिशियली आप खुद की ई कॉमर्स वेबसाइट तो डेवलप नहीं करोगे, आप अगर बेसिक लेवल से शुरू कर रहे हो तो आप अपनी सोशल कॉमर्स पहले वेबसाइट बनाओ। सोशल कॉमर्स वेबसाइट बहुत सारी जगहों से बनाई जा सकती है, खुद से भी बनाई जा सकती है। हमारे खुद का भी एक प्रॉपर एक टूल है जहां से आप जाके अपनी अपना पूरा व्हाट्सएप स्टोर बना सकते हो, सोशल कॉमर्स वेबसाइट बना सकते हो, उसको खुद को कस्टम डोमेन भी कर सकते हो। तो इस तरीके की सोशल कॉमर्स वेबसाइट दिखती है जिसमें बाय बटन नहीं रहता, प्रॉपर पूरी आपकी प्रोफाइल बनी हुई रहती है और व्हाट्सएप का बटन रहता है, जिससे क्या होता है कि लोग आते हैं सोशल मीडिया से इस वेबसाइट पे, आपको देखते हैं, आपके प्रोडक्ट को अच्छे से देखते हैं, आपसे कनेक्ट करते हैं व्हाट्सएप पे, और जो भी प्रोडक्ट पे इंटरेस्टेड रहते हैं वो डायरेक्टली व्हाट्सएप की लिंक के थ्रू आपसे कनेक्ट हो जाते हैं और आपको भी पता चल जाता है कि किस प्रोडक्ट पे वो इंटरेस्टेड है। तो इस तरीके से आप जो है डेटाबेस लोगों का सेव करके रखते हो। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप अपनी सोशल कॉमर्स वेबसाइट पहले क्रिएट करो। अब दोस्तों इतना करने के बाद आपके बिजनेस का जो एकदम बेसिक सेटअप है वो क्लियर हो जाता है। अब आपको सिर्फ करना है प्रमोशंस और मार्केटिंग। अब मार्केटिंग में आप सभी को एक चीज ध्यान रखना है कि जो imitation jewellery होती है ये बहुत छोटी टिकट साइज के प्रोडक्ट होते हैं। कुछ कुछ प्रोडक्ट होते हैं वो चार सौ पाँच सौ रुपये के भी होते हैं, कुछ प्रोडक्ट होते हैं वो छः सौ सात सौ के होते हैं। तो ये एकदम छोटी टिकट साइज के प्रोडक्ट होते हैं। इनके लिए आपको मार्केटिंग ऑटोमेशन सेटअप करना बहुत ज़रूरी है। मतलब आप बहुत सारी मार्केटिंग मैनुअली नहीं कर सकते। अगर मैनुअली करोगे तो आपको उतनी ज़्यादा सेल्स नहीं आएगी, एक दो सेल्स आएगी और एक दो सेल्स के लिए आपको उतना प्रॉफिट ही नहीं होगा जिसके लिए आप अपना इतना टाइम इन्वेस्ट करें। जब तक कि आपको दिन में 10, 15, 20 सेल्स ऐसी नहीं आ जाती, अच्छी खासी सेल्स नहीं आ जाती, जब तक कि ये बिजनेस करने का कोई मतलब नहीं है। तो इसका टू स्टेप का प्रोसेस रखो। इसका जो कंप्लीट मार्केटिंग है वो इंस्टाग्राम एड्स के थ्रू रखो, जो फेसबुक एड्स कंसोल के थ्रू होता है। कैसे होता है ये उसके ऊपर भी हमने पूरी की पूरी वीडियो बनाई हुई है, लेकिन मैं आपको एक शॉर्ट में एग्जाम्पल देता हूँ कि आपको दो तरीके की एड्स चलाना है। सबसे पहली एड्स होगी आपकी ट्रैफिक एड्स, जिसको देख के ज़्यादा से ज़्यादा ऑडियंस आपकी सोशल कॉमर्स वेबसाइट तक की आएगी, और फिर उन ऑडियंस के ऊपर आपको रीटारगेटिंग एड्स चलाना है ताकि उन ऑडियंस को आप बार-बार कन्वर्ट कर पाओ। कैसे करते हैं, किस तरीके से करते हैं, ये ऑलरेडी मैंने एक वीडियो में अच्छे से एक्सप्लेन किया हुआ है। वीडियो की लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन पे डाल दूंगा। प्लस हमारा पूरा का पूरा एक डिजिटल मार्केटिंग का कोर्स भी है, तो आप इन डिटेल समझना चाहते हैं तो कोर्स पर भी एनरोल कर सकते हो। तो दोस्तों ये जो मैंने आपको चार प्रोसेसेस बताए, इससे ईजिली आप बेसिक लेवल का अपना बिजनेस सेटअप कर सकते हैं। अब हम बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट पे आते हैं कि कौन है वो wholesaler जिनके साथ आप ये बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं। तो ये वीडियो बनाने के पहले हम बहुत सारे होलसेलर्स को खोज रहे थे, उनका प्रोडक्ट देख रहे थे, उनसे बातचीत कर रहे थे, समझने की कोशिश कर रहे थे कि सबसे ज़्यादा लो कॉस्ट वाला wholesaler कौन सा है जिनके पास आपको वैरायटी मिल सके, जिनके साथ आप ई कॉमर्स भी स्टार्ट करो, और अगर आपके पास ई कॉमर्स के लिए पैसा नहीं भी है तो आप रीसेलिंग बिजनेस भी स्टार्ट कर सकते हो। तो हमको एक wholesaler मिले हैं, इनके फाउंडर का नाम है शुभम पटेल, इनकी ब्रांड का नाम है अपडेट लाइफ। ये बेसिकली गुजरात राजकोट से है। पिछले चार साल से ये रीसेलिंग बिजनेस कर रहे हैं। इनकी खुद की वेबसाइट भी है अपडेट लाइफ डॉट इन, आप देख सकते हैं जाके प्रॉपर इनकी एक बहुत अच्छी वेबसाइट भी है। आज इनके पास ऑल ओवर इंडिया से एक हज़ार से ज़्यादा रीसेलर्स कनेक्टेड है। इन्होंने एज अ मैन्युफैक्चरर अपने बिजनेस को शुरू किया था और आज इनका मैन्युफैक्चरिंग यूनिट भी है, कंप्लीटली खुद ही मैन्युफैक्चर करते हैं और इनकी खुद की शॉप भी है। देखिए एक बार मैन्युफैक्चर होने के बाद कुछ इस तरीके से ये अपने प्रोडक्ट्स को स्टोर करके रखते हैं। इसके बाद ये प्रोडक्ट पूरे प्रॉपरली पैक होते हैं, पैक होके इस तरीके से रखाए जाते हैं और जब भी आपका ऑर्डर आता है इनको तो कुछ इस तरीके से आपके कस्टमर्स के लिए पैकिंग होती है। ये कंप्लीटली वाइट लेबल पैकिंग होती है और बहुत सेफ पैकिंग ही होती है। अब मैं आपको सबसे मेन चीज़ दिखाऊंगा, मैं आपको प्रोडक्ट की क्वालिटी दिखाऊंगा। क्वालिटी अच्छी है तो बिजनेस जरूर सक्सेस होगा। देखिए क्लोज फोकस करके प्रोडक्ट की क्वालिटी कुछ इस प्रकार की है। अब मैं आपको इनकी खुद की फोटोग्राफी दिखाता हूँ और प्राइजेस भी बताता हूँ। तो देखिए कुछ इस तरीके की ये खुद के प्रोडक्ट की फोटोग्राफी करते हैं। ये भी काफी अट्रैक्टिव फोटोग्राफी है। आप इनके प्राइजेस भी देख सकते हैं ना, तो इनके प्राइजेस भी बहुत ज़्यादा चीप है। इनफैक्ट आप अगर इनकी वेबसाइट पे भी जाके देखें तो आपको बहुत ही ज़्यादा लो कॉस्ट की प्रोडक्ट मिल जाएंगे। वो इसलिए क्योंकि ये खुद ही मैन्युफैक्चरिंग करते हैं। अब दोस्तों जितना इंपॉर्टेंट होता है प्रोडक्ट की क्वालिटी या कंटेंट, उतना ही इंपॉर्टेंट होती है सर्विस कि एक wholesaler कितनी अच्छी सर्विस दे रहा है। इनके पास आपको कैश ऑन डिलीवरी की सर्विस मिल जाएगी, इनके पास आपको फास्ट शिपिंग, इंटरनेशनल शिपिंग की भी सर्विस मिल जाएगी। जो इनके रेगुलर रीसेलर्स होते हैं उनको ये एक्स्ट्रा डिस्काउंट देते हैं और इनफैक्ट अगर कोई रीसेलर ज़्यादा सेल्स करता है तो उनको इंसेंटिव्स भी मिलते हैं। इनके पास आपको रिटर्न और एक्सचेंज की भी सर्विस मिल जाएगी, बशर्ते आपके पास पार्सल ओपनिंग की वीडियो हो तो। और तो और इनका डेली बेसिस पे व्हाट्सएप पे ब्रॉडकास्ट आते रहता है, जो कि कुछ इस तरीके से दिखता है। तो जब आप भी इनके साथ कनेक्ट होंगे तो आपको भी कुछ इस तरीके का व्हाट्सएप पे ब्रॉडकास्ट आएगा।
इन प्रोडक्ट्स को फिर आप आगे अपने सोशल मीडिया पे रीसेल कर सकते हैं। अब मैं आप सभी को इनका WhatsApp Number बताने जा रहा हूँ। इनके WhatsApp Number को नोट कर लीजिए या फिर स्क्रीनशॉट ले लीजिए। इनका WhatsApp Number है seven eight five nine eight five double zero seven five. इनको व्हाट्सएप करेंगे तो बताना मत भूलना कि आपने इनका नंबर social seller academy से लिया है। अब हम सबसे मेन चीज़ पे आते हैं कि भाई किस तरीके से imitation jewellery के बिजनेस को ग्रो किया जाता है। भाई स्टार्ट करना काफ़ी ईजी है, वो जो चार स्टेप मैंने बताए थे उससे आप स्टार्ट कर सकते हैं, लेकिन जब आपको ग्रो करना है और एक ई कॉमर्स ब्रांड की तरफ लेके जाना है तो बहुत सारे स्टेप्स है जिनको आपको फॉलो करना पड़ेगा। अब जाहिर सी बात है, अगर आपके पास पैसा है, ज़्यादा पैसा इन्वेस्ट करोगे तो बिजनेस ग्रो हो जाता है, लेकिन आपको स्मार्टली काम करना है। मैं आपको कुछ प्रोसेसेस बताता हूँ जो हमने ऑब्जर्व किए हैं, रिसर्च किया है और समझा है कि imitation jewellery को ग्रो करने के लिए ये सबसे बेस्ट प्रोसेस है। सबसे पहली चीज़, सबसे इनिशियल ग्रोथ आपको सोशल मीडिया से ही आएगी और सोशल मीडिया पे आज की डेट में सबसे ज़्यादा ग्रोथ है शॉर्ट वीडियोस की, रील्स की, यूट्यूब शॉर्ट्स की। तो ये जो पंद्रह सेकेंड की जो एक रील वीडियो रहती है, ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ रहती है जहाँ से आप ट्रैफिक को ला सकते हो। तो आपको रील्स में बहुत सारा एक्सपेरिमेंट करना है। एक्सपेरिमेंट करना है मतलब मान के चल लो कि आपको पचास अलग-अलग टाइप की रील्स क्रिएट करना है, ठीक है। अब वो जो रील्स है, पचासों रील्स में एटी ट्वेंटी रूल फॉलो होना चाहिए। एटी ट्वेंटी रूल मतलब एटी परसेंट जो होगा वो आपका प्रोडक्ट होगा, जो भी आप डिस्प्ले करना चाहते हैं वो होगा, एक वायरल, अ, जो भी ऑडियो है, जो भी म्यूजिक है वो एडेड होगी, और जो लास्ट का ट्वेंटी परसेंट है वो होगा आपका कॉल टू एक्शन। तो लोग देखेंगे एटी परसेंट रिटेंशन जिनका रहेगा वो लास्ट में ट्वेंटी परसेंट जो कॉल टू एक्शन है वहाँ तक के पहुँचेंगे और अल्टीमेटली लोग उस कॉल टू एक्शन को देखते हुए आपके पास आएंगे। तो मैं आपको एक सैंपल बताता हूँ, आप ये सैंपल देख लीजिए। कुछ इस तरीके की रील्स आपको क्रिएट करना है। अब एक बार जब आप इस तरीके की चालीस पचास रील्स क्रिएट कर लोगे, सोशल मीडिया पे पोस्ट करोगे, तो मैं आपको गारंटी देता हूं कि एक ना एक आपकी रील ऐसी होगी ही होगी जिस पर रिटेंशन ज़्यादा आएगा और फिर इंस्टाग्राम उसको बूस्ट करेगा या यूट्यूब उसको बूस्ट करेगा। बूस्ट करेगा तो एक रील ऐसी होगी जिस पे हज़ारों में लोग आएंगे, हज़ारों में व्यूज़ आएंगे आपको। तो आपको इजीली समझ आ जाएगा कि इतने कॉन्टेंट पे कौन सा ऐसा कॉन्टेंट है, कौन सी ऐसी वीडियो है जो आपकी एक्सेप्शनल है, सबसे बेस्ट गई है। आपको उस वीडियो को लेके उसके ऊपर एड्स चलानी है। अब अगेन फेसबुक एड्स कैसे चलाते हैं, इंस्टाग्राम एड्स कैसे चलाते हैं, उसके ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखी है। अब एड्स लगाने के बाद आपके पास जितनी भी ट्रैफिक है वो आएगी आपकी वेबसाइट पे, या वो आपकी सोशल कॉमर्स वेबसाइट हो तो उसमें आएगी, अगर आपकी शॉपिफाई या ई कॉमर्स वेबसाइट है तो उस पर आएगी। अब आपको यहाँ से लोगों को व्हाट्सएप तक के लेके आना है, क्योंकि व्हाट्सएप एपीआई आ चुका है और व्हाट्सएप एपीआई में सबसे ज़्यादा कन्वर्जन होती है और आप व्हाट्सएप एपीआई पे ऑटोमेशन भी सेटअप कर सकते हो। व्हाट्सएप में आज की डेट में सबसे ज़्यादा लोग बाय करते हैं। अब लोग सोशल मीडिया से आपकी वेबसाइट्स पे इजीली आ जाएंगे, लेकिन अब आपको वेबसाइट से लोगों को व्हाट्सएप तक के लेके आना है। एक बार आप व्हाट्सएप तक के लोगों को लेके आ गए ना, तो आपका मान के चलो कि नाइन्टी परसेंट सेल्स का काम खत्म हो गया। अब जितने भी लोग आपके पास व्हाट्सएप पे आएंगे, सबसे पहले उनके साथ मैनुअली सेल्स करो, उनका डेटाबेस सेव करके रखो, और एक बार जितना भी डेटाबेस आपके पास बिल्टअप हो जाए, हज़ार, दो हज़ार, तीन हज़ार नंबर का डेटाबेस आपके पास इकट्ठा हो जाए, उनको रेगुलर बेसिस पे बल्क व्हाट्सएप मार्केटिंग करो।
ये सबसे ज़्यादा इफेक्टिव तरीका है इनिशियल लेवल पे, सबसे ज़्यादा कॉस्ट इफेक्टिव तरीका है जिससे आप इजीली अपनी सेल्स को कन्वर्ट कर सकते हैं। तो I hope इस वीडियो से आपको पूरा imitation jewellery का बिजनेस समझ आ गया होगा। अगर आपको नहीं पता कि रीसेलिंग business कैसे करते हैं तो प्रॉपर हमारा रीसेलिंग business का एक कोर्स है सिर्फ छः सौ रुपये का, आप उसको जाके देख सकते हैं, पूरा का पूरा सीख सकते हैं। इसके अलावा और भी नए नए कोर्सेज हम लॉन्च कर रहे हैं, जैसे व्हाट्सएप मार्केटिंग का कोर्स है, जैसे डिजिटल मार्केटिंग के लिए हमारा प्रॉपर एक कोर्स है, तो आप जाके हमारे कोर्सेज भी चेकआउट कर सकते हैं। और अगर हाँ आपको सोशल कॉमर्स वेबसाइट बनाना है तो उसके लिए भी हमारा फ्री ऑफ कॉस्ट वेबसाइट है, फ्री ऑफ कॉस्ट टूल है, जिसमें जाके आप सिर्फ पाँच मिनट में अपनी खुद की सोशल कॉमर्स वेबसाइट बना सकते हैं कुछ इस तरीके की। और तो और आप गोडैडी से अपने नाम का कस्टम डोमेन खरीद के भी इसमें लगा सकते हैं। और ये website builder completely free of cost है। अगर आप कस्टम डोमेन करते हैं तो उसके लिए आपको प्रीमियम खरीदना पड़ता है। हम पूरी कोशिश कर रहे हैं दोस्तों ताकि आप सभी को आपका बिजनेस स्टार्ट करने पर मदद कर पाए, चाहे वो कॉन्टेंट से हो, नॉलेज से हो या कोई टेक प्रोडक्ट से हो। अगर आपको हमारा इनिशिएटिव अच्छा लगता है तो प्लीज़ हमारे इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। अगर आपको लगता है कि आप किसी दोस्त को ये बता सकते हैं तो प्लीज़ हमारी जो वीडियो है इसको व्हाट्सएप पे अपने दोस्तों को शेयर कीजिए। अभी सब्सक्राइब कीजिए social seller academy को ताकि मैं आप सभी के लिए इस तरीके की वीडियो बनाता रहूँ। अच्छा, हमें कमेंट करके ये भी बताइए कि किस टॉपिक पे आपको नॉलेज चाहिए, तो हम उसमें रिसर्च करके आप सभी के लिए वीडियो ज़रूर बनाएंगे। मिलते हैं अगली वीडियो में।